नमस्कार खबर गाउं शहर बुलेटिन में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं आपके साथ हर्ष चोदरी और आईए बुलेटिन देखते हैं खबर गाउं से लेकर शहर तक की हर एक बड़ी खबर फटा-फटन दाच में चुनाओं में वोट पटोनने के लिए कॉंग्रेस इवा चेहरों पर भरोसा करती है उन्हें आगे भी भड़ाती है लेकिन जिन दमदार चेहरों की बदोलत पार्टी सता में वापसी करती है उन्हें एन मोके पर साइडलाइन कर दिया जाता है कॉंग्रेस में ट्रेंड लगातार देखने में आ रहा है कॉंग्रेस आलाकमान ने एक बार फिर कुछ ऐसा ही दाउं पंजाब में खेला है तीसरी बार के विधायक और 35 साल के अमरेंदर सिंग राजा वडिंग को पंजाब कॉंग्रेस का परधान बनाया गया सवाल उठा है कि 2027 में यदि सत्ता में वापसी होगी तो क्या कॉंग्रेस राजा वडिंग पर भरोसा जताएगी पाकिस्तान में इमरान सरकार गिर गए इसी के साथ करीब एक महीने से जारी सियासी घमासान फिलाल थम गया है इसी के साथ विपक्ष की और से नेता गोशित पीम एलन की नेता शहवाज शरीफ पाकिस्तान के पीम बन गए देखा जाए तो इमरान की कारेयालेम कारेयकाल के दोरान भारत और पाकिस्तान के रिष्टे काफी खराब हो रहे हैं ऐसे में एक्सपर्ट का मानना है कि पाकिस्तान में नई सरकार आने के बाद दोनों देशों के रिष्टों में एक बार फिर गरम जोशी आ सकती है हलाइब ऐसके सारा दरौमदार पाकिस्तान की सेनापर होगा विकानिर के कुलायद में पंजाथ स्मीति के सबाकामर सवागार में सोवार को राजयसान सरकारमे और जामन्तरी भामर सिंग भाठी ने उखण रिस्तरी अदिकारियों बैठक में जिला परिशित की मुख्या कार्य कारणी अधिकारी नित्या के उखन के अधिकारी और परदीप चार विकास अधिकारी वे दिनिश भाटी परतान परतिनीडी चुमरलाल सेथिया सहीत जन परतिनीडी वे कर्मिक मौझूद रहे। बैठके बाद मंत्री भाटी ने वधान सबा चेत्र के लोगों के अभाव अभ्योग भी सुने। मारग गुंजमान हो गया। जगह जगह भक्ति जन भक्ति में भजनों पर नाचते गाती चल रहे थे। विमान का पूरे मारग में जगह जगह जगह। कॉलाइट में अनुपम कलाशुबम शोयकुम्ब बीकानेर द्वारा कॉलाइट में एक दिवसिया चित्र कलाकारिशाला का योचिन किया। और सीखों और सीखाओं के मादेम से कोलाइट कापिल सरौबर की परेसर में दिवारों पर सौंध्रिय करन स्वचिता के लिए चित्रकारों द्वाराचित्रों से सौंध्रिय करन किया जाएगा। इस कार्य के लिए वरिष्ट उमाशंकर, सेन, शर्वननाथ, धर्मापेंटर, वैस्तानिय, चित्रकार, रूपकिशोर, सेना के द्वारा उनकी पूरी टीम के साथ एक दिवसिया पूरा कार्य किया जाएगा इस कार्य को लेकर घाट का निरिक्षन भी किया गया कपिल मुनी के मंदिर से लेकर हनमाच जी के मंदिर तक या चित्रकारी की जाएगी उमाशंकर और रूपकिशोर ने बताया कि 17 प्रेल 2022 से सुबै नो बज़े से श्याम पांच बज़े तक या कारे करम किया जाएगा विकानिर के कोलायत में बज़्जू पंजय समिती के चारणवाला ग्राओं के मेगवाल सबबभावन में भारत व्रतरन डॉक्टर भीमरा वामेटकर की जैनती को सप्ता तक मनानी के लिए कारे करम का गाज हुआ करे करम के मुख्य ठीती के रूप में भीमा आर्मी जिला अद्यक्षी के लाश चंदेल उपस्तित रहे इस दौराण जिला अद्यक्षी चंदेल ने महत्मा बताया कि महत्मा जोती बाफूले वे बाबा साहब की जीवनी पर परकाश डालते वे का कि सिक्षा के बिना आगे के लिए अपील भी की और चारण वाला सरपंच परतिनीदी हुक्मा राम नायक वा पुरो सरपंच परतिनीदी परताप सिंग भाठी वंचैट समीती सदस्चे इस्वर लाल मेगवाल भीमा आर्मी ग्रामिन अत्यक्ष पैन जलावार जिले के बकानी चेत्र के सरकारी कारलि कार्य को बहतर तरीके से करने के लिए उन्हें दिशा निर्देश दिये जिसके पश्चाद पंचैट समीती कारले पहुंचे जाविका सदिकारी समय सिंग मीना वय अभ्यंता रमिश वर्मा से सरकार की जन कल्यान करी योजनाओं के बारे में बात की वहीं अधार सिडिंग को लेकर घंबीरता दिखाते वे अधिक से अधिक लोगों का अधार पंचिन कराने को लेकर निर्देश दिये वहीं चरन जीवी योजना से जोडने के लिए लोगों को प्रेरित किया और प्यम आवास नेरेगा योजना जल जीवन मिशन साइथ के य योजनाओं की चांद कारिली महिं पदमपुर में पुलिस के मुक्मीर की सुचना परवार नमर चार में बड़ी कारवाई की गई पुलिस ने एक युवक को घर में मीनी फैक्टरी के साथ अवेध हतियार बनाते हुए गरफदार किया थाना परवारी रामकेश मीना ने बताया के गिरफदार किया गया 27 वर्षिय टिंकू यूपी के फिरोजाबा जले का रहने वाला है युवक अपने परिवार के साथ या लंबे समय से रह रहा था और वदमपुर के वगत सिंग चोग पर गोल गपे का काम करता है पुलिस को सुचना में लेके गरफदार किया गया युवक टिंकू घर पर ही अवेद अतियार बनाकर उत्रपरदेश में भी सप्लाई कर चुका है राइबरेली जिले के लालगंज गोतवाली चेतर के इहार ग्राउं सभा में जिला पर शासन का बुल्डोजिर गरजा तो भूमाफियाओं में हड़कंप मच गया ग्रामपर्दान परतिनीदी राजिश फोजी ने उपजिला दिकारी डल्मव को लिखित प्रातना पत्र देकर भूमाफियाओं के मसंवों पर पानी फेट दिया परतिनीदी राजिश फोजी ने बताया कि बाल में हूँ मजरे एहार में गाटा संख्या 1101 पर तलाब आवंटित है और बाल हमेहू निवासी कुमार विवेक दुबे फुत्र अमकार दुबे के जबरन ग्रामसबा के तलाब की जमीन पर अवेद कार्या करवाया जा रहा थ MLC जुनाओ के दिन रातो रात कार्या कराया जा रहा है तसील परशासन वा कोतवाली परशासन ने संग्यान में लेत वे आज अवेद निर्मान पर बुल्डोजा चला कर संदिश देधिया कि अवेद कब जा करना वेगेर तरीके से कुछ भी निर्मान करना योगी सरकार में तो संभब नहीं है कलाकारी की राजनीथी से परिशान है पीते दो सब्ता से विशन गर्मी से जूजरे राजस्तान के लोगों के लिए राहत की खबर परदेश में आज मौसम में बदलाव से आस्मान में हलके बादल चा गए इसे 35 डिगरी सेल्सियस तापमान में तपरे राजय के कई शेरों में पारा 3 डिगरी सेल्सियस तक गिर गया मौसम विशेशगों की माने तो इस बदलाव से विगाने संभाग में तेज स्पीड के साथ धूलबरी हवाएं चल सकती है मौसम विशेशगों की माने तो जम्मो कश्मीर की तरफ एक पष्चे में विख्चोब एक्टिव हो रहा है इसके कारण उत्र भारत के इमाचल जमू लदाक में 14 अप्रेल तक आस्मान में बादल जाय रहेंगे गरज के साथ कुछ लाकों में हलकी बोचार हो सकती है इसे विख्चोब का प्रभाव उत्रो और पष्चिमी भारत के मैदानी लाकों में भी पड़ रहा है जैपुर जहर में फरजी तरीके से सिमकार जारी हो रहे हैं जिनमें अपरादियों की और से फरजी सिमकार यूज के वे अपराद किया जा रहे है कानू निवस्ता बनाय रखने के लिए जैपूर कमिशनेट की और से मोबाइल फोन सेवा परदाता कमपनियों के डीलर्स और सब डीलर्स को पावन किया गया इसमें जाज जेंसियों के और से मांगे जाने पर 5 साल तक का रिकॉर्ड अपलब करवाना होगा एडिशनल पुलिस कमिशनर हैदर अली जेडी ने बताया कि जानकारी मेली जैपूर शेयर में काफी संक्या में मोबाइल फोन सेवा परदाता कमपनियों के डीलर्स और सब डीलर्स की और से दूसरों के नाम से किसी अन्या के पहचान पतर दस्तावे जादी का गलत यूज किय जा रहा है फिलाल इस बुलिटिट में इतना ही और तमाम कबरों के लिए आप जुड़े रहे हमारे साथ नमस्कार बिना रुके बिना डरे बिना किसी समझोते के